मैं कहता हूं बलिया में जो उनके लोगों ने, मुख्यमंत्री के स्वजाति लोगों ने एक यादव नौजवान की जान ले ली, क्या उनको मिट्टी में मिलाएंगे?
अच्छा था यार।
अतीक
नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। माफिया डॉन Atiq Ahmad के बेटे असद के एनकाउंटर के बाद सियासी कोलाहल मचा है। स्थानीय निकाय चुनाव के बीच राजनीतिक दलों में इस बात की होड़ लगी है कैसे इस मुद्दे को उठाया जाए ताकि उन्हें सियासी फायदा। इसी को लेकर के समाजवादी पार्टी और उसके प्रमुख अखिलेश यादव की कल ही प्रतिक्रिया आ गई थी कि यदि ऐसे ही न्याय होगा फिर अदालतें क्या करेंगी, कानून और संविधान क्या करेगा, सत्ता अपने हाथ में सब कुछ कैसे ले सकती है, यानी कि एनकाउंटर गलत है। ये जो देश के मुद्दे हैं, जो प्रदेश के मुद्दे हैं, उससे ध्यान भटकाने के लिए ऐसा कर रहे हैं। बसपा प्रमुख मायावती ने बहुत तरीके से वार किया और कहा कि इसकी उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए। जो पहले से आशंका व्यक्त की जा रही थी कि जिस तरीके से विकास दुबे का एनकाउंटर हुआ कहीं वैसा ही तो नहीं होगा, वही हुआ। जबकि CM Yogi अपनी पुलिस की पीठ थपथपा रहे हैं कि बहुत अच्छा, UP Police के लिए ये कांड चुनौती बन गया था। अभी भी दो जो शूटर्स हैं वो पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं। चार एनकाउंटर अभी तक हो चुके हैं और कुल छह शूटर्स उमेश पाल की हत्या को अंजाम दे रहे थे। अखिलेश ने क्या कहा और कैसे दी चुनौती योगी को, सुनिए जरा।
कि माफिया खत्म कर देंगे, मिट्टी में मिला देंगे।
वो मेरे आमने सामने की बात है, वो मेरे आमने सामने और सदन की बात है।
अरे भैया तुम हाथ ही नहीं कर पाओगे यार।
क्या लग रहा है मिट्टी?
मुख्यमंत्री मिट्टी में मिला दें। मैं कहता हूं बलिया में जो उनके लोगों ने, मुख्यमंत्री के स्वजाति लोगों ने एक यादव नौजवान की जान ले ली, क्या उनको मिट्टी में मिलाएंगे?
अच्छा था यार।
अतीक
क्या कानपुर में जिन अधिकारियों ने, जिन पुलिसकर्मियों ने, जिस प्रशासन के लोगों ने एक मां बेटी की जान ले ली बुलडोजर से जल जल करके मर गई पिता के सामने, मुझे कोई घटना बता दे कि एक पिता के सामने मां बेटी जल करके मर गई हो, क्या उनको मिट्टी में मिला देंगे? तो ये केवल मिट्टी में मिलाने की बात एक सीमा तक है, भेदभाव कर रहे हैं लोग। ये केवल चुनाव को देख रहे हैं किस तरीके से समाज को बांट दें, किस तरीके से असली मुद्दों से हटा दें।
अतीक
तो उत्तर प्रदेश में हमारे मुख्यमंत्री कहते हैं सौ में चार बेरोजगार हैं, क्या भरोसा करोगे इस बात को? सौ में चार बेरोजगार हैं,
अतीक कह रहे हैं कि हमको हमको तो मिट्टी में मिला दिया है।
वो कुछ भी कहें, लेकिन कानून अपनी जगह है, कोर्ट अपनी जगह है, संविधान अपनी जगह है।
मध्य प्रदेश में आगामी विधानसभा चुनाव सपा की कैसी क्या है?
क्या है?
कितने परसेंट लड़ेगी?
देखिए, यहाँ बोलना ठीक नहीं है, लेकिन समाजवादी पार्टी लड़ेगी।
लोकसभा चुनाव में
ये दो सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल रहा है विपक्ष विपक्ष ने मोर्चा खोला है नीतीश कुमार जी भी मीटिंग में थे कल दिल्ली में लेकिन कहीं ना कहीं आपकी भागीदारी को लेकर संशय बना।
सुना आपने, कह रहे कि बलिया में यादव युवक की हत्या हो गई और ये हत्या CM Yogi के स्वजातीय लोगों ने किया है। क्या उन्हें मिट्टी में मिला देंगे? क्या कानपुर देहात में जो माँ और बेटी पुलिस प्रशासन के आंखों के सामने, अपने पिता के आंखों के सामने जल करके भस्म हो गई, उसके लिए जिम्मेदार लोग हैं उनको मिट्टी में मिला देंगे? दरअसल CM Yogi ने विधानसभा में उमेश पाल हत्याकांड के बाद अखिलेश यादव के सवालों का जवाब देते हुए साफ-साफ कह दिया था कि माफिया को मिट्टी में मिला देंगे। उसी मिट्टी में मिलाने को लेकर के अखिलेश यादव सवाल पूछ रहे हैं कि आखिरकार ये एक्शन में भेदभाव क्यों किया जा रहा है। दरअसल Atiq Ahmad का ताल्लुक सपा बसपा से रहा है। अभी भी शाइस्ता परवीन जो Atiq Ahmad की पत्नी है वो बसपा में है। बेशक बसपा ने मेयर का टिकट काट दिया है, लेकिन मायावती ने शाइस्ता परवीन को पार्टी से निकालने का ऐलान नहीं किया। उन्होंने कहा कि बाद में जो तथ्य सामने आएंगे उसके आधार पर फैसला होगा। शाइस्ता परवीन भी इस मामले की अभियुक्त है, अब फरार है, उनके ऊपर इनाम घोषित है। अतीक तो जेल में है ही, जिससे कि कोर्ट में पेश करके पुलिस पूछताछ कर रही है। अशरफ भी जेल में है, लेकिन शाइस्ता परवीन फरार है। अब देखने वाली बात यह है कि जो अखिलेश यादव ने सवाल उठाया है उस पे सत्ता की तरफ से क्या जवाब आता है। क्या कार्रवाई में पक्षपात हो रहा है? क्या इसमें राजनीतिक नफा नुकसान देखा जा रहा है? आप क्या सोचते हैं? अपनी राय जरूर रखिएगा कमेंट बॉक्स में जाकर के कमेंट करके। रहिए बेखबर, देखते रहिए InKhabar. Thank you.